नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Harihar Nath Trivedi अपने इस YouTube channel में एक बार पुनः आपका स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसी बहुमूल्य औषधि के विषय में चर्चा करने जा रहा हूं, जिसके सेवन से आप अपने शरीर की सारी कमजोरियों को दूर करके स्वस्थ रह सकते हैं। इस औषधि का नाम है अल्फा अल्फा। अल्फा अल्फा औषधि का प्रभाव शरीर की संवेदी तंत्रिका पर विशिष्ट क्रिया के रूप में होता है तथा यह भूख और पाचन शक्ति को नियमित करता है, जिसके फलस्वरूप मानसिक व शारीरिक रोगों में बहुत अधिक सुधार हो जाता है। यह कई प्रकार के रोगों में उपयोगी है, जो इस प्रकार है: स्नायु विकार, आमाशय के रोग, स्नायु में कमजोरी, अपच तथा अनिद्रा रोग आदि। अल्फा अल्फा औषधि विभिन्न लक्षणों के रोगियों के रोग को ठीक करने में उपयोगी है। स्तनपान से संबंधित लक्षण। अल्फा अल्फा औषधि वसा बनाती है और ऊतकों को नष्ट होने से बचाती है। स्तनों में दूध की कमी हो जाने के रोग से पीड़ित स्त्री को यदि इसका सेवन कराया जाए तो उसकी दूध की गुणवत्ता तथा मात्रा बढ़ जाती है और दूध भी स्तन में बनने लगता है। मूत्र से संबंधित लक्षण। मूत्र संस्थान पर भी अल्फा अल्फा मूत्र संस्थान पर भी अल्फा अल्फा औषधि का विशेष प्रभाव होता है, जिसके फलस्वरूप मधुमेह रोग तथा मूत्र में फास्फेट आने के रोग ठीक हो जाते हैं। रोगी को पेशाब करने की इच्छा लगातार होती है तथा पेशाब में फास्फोरिक एसिड इडिकैन आता है। इस प्रकार के रोग को यह औषधि ठीक कर देती है। प्रोस्टेट ग्रंथि से संबंधित लक्षण। जब प्रोस्टेट ग्रंथि बढ़ जाती है, उस अवस्था में मूत्राशय की उत्तेजना को अल्फा अल्फा औषधि कम करती है। जोड़ों के दर्द से संबंधित लक्षण। अल्फा अल्फा औषधि जोड़ों के दर्द को ठीक करने में बहुत अधिक उपयोगी है। मन से संबंधित लक्षण। अल्फा अल्फा औषधि मन में खुशियों का संचार करती है, अर्थात रोगी के अर्थात रोगी इसके प्रयोग करने के बाद अपने आप को स्वस्थ महसूस करता है। रोगी का मन प्रसन्न तथा स्वच्छ हो जाता है और वह अपने आप को तरोताजा महसूस करता है। जिन व्यक्तियों में अधिक चिंता, सुस्ती, उदासी और चिड़चिड़ापन होता है तथा शाम के समय में इन लक्षणों में अधिक वृद्धि होती है, उन व्यक्तियों के इन लक्षणों को ठीक करने के लिए अल्फा अल्फा औषधि का उपयोग बहुत लाभकारी है। सिर से संबंधित लक्षण। सिर के पिछले भाग में आंखों के अंदर तथा सिर के ऊपरी भाग पर भारीपन महसूस होता है। इन लक्षणों में शाम के समय में और अधिक वृद्धि होती है। सिर के बाईं ओर तेज दर्द होता है। इस प्रकार के लक्षण यदि किसी रोगी में हैं तो उसके रोग को ठीक करने के लिए अल्फा अल्फा औषधि का प्रयोग करना चाहिए। कान से संबंधित लक्षण। रोगी को रात के समय में ऐसा महसूस होता है कि कान की नलियां बंद हो गई हैं तथा सुबह के समय में खुली हुई तथा फैली हुई महसूस होती है। इस प्रकार के लक्षणों में अल्फा अल्फा औषधि का उपयोग करना चाहिए। नींद से संबंधित लक्षण। रोगी को सुबह के समय में नींद अच्छी आती है, लेकिन बाद में नींद सही नहीं आती है। शरीर में आलस्यपन अधिक रहता है। इस प्रकार के लक्षण यदि रोगी में हैं तो इस औषधि के प्रभाव से रोग जल्दी ही ठीक हो जाता है तथा रोगी के शरीर में स्फूर्ति आ जाती है तथा नींद भी सही आती है। आमाशय से संबंधित लक्षण। रोगी को अधिक प्यास लगती है, भूख नहीं लगती है, लेकिन कभी-कभी भूख इतनी बढ़ जाती है कि रोगी असाधारण मात्रा में खाने लगता है। कभी-कभी तो रोगी को भूख इतना लगता है कि वह भोजन करने के समय की प्रतीक्षा नहीं करता और दोपहर से पहले ही भूख लग जाती है। रोगी भोजन में अनेक प्रकार के दोष को निकालता रहता है तथा मीठी चीज़ें अधिक खाने की इच्छा करता है। इस प्रकार के लक्षणों से पीड़ित रोगी का उपचार करने के लिए अल्फा अल्फा औषधि का उपयोग करना चाहिए। पेट से संबंधित लक्षण, वायु बनने के कारण पेट फूलने लगता है, पेट में हवा इधर उधर घूमती रहती है। भोजन करने के कई घंटे बाद बड़ी आंत में दर्द होता है। रोगी जब मल त्याग करता है तो उसका मल पीले रंग का होता है तथा इसके साथ ही गुदा द्वार में जलन होती है। इस प्रकार के लक्षणों से पीड़ित रोगी का उपचार करने के लिए अल्फा अल्फा औषधि का प्रयोग करना चाहिए। अल्फा अल्फा औषधि के कुछ गुणों की तुलना Dipodium puncta, Hydrastis, phosphoric acid, zinc, Avena sativa औषधि से कर सकते हैं। अल्फा अल्फा औषधि की बड़ी मात्रा अर्क की 20 बूंदें दिन भर में तीन बार सेवन करें। 20 बूंद आधे कप ठंडे पानी में डालकर सुबह, दोपहर, शाम लगातार सेवन करें, आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा। अल्फा अल्फा औषधि का उपयोग तब तक करते रहना चाहिए जब तक शरीर में शक्ति नहीं आ जाती है। आपको आज का हमारा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखकर अवश्य बताइएगा। चलते चलते आपसे पुनः अनुरोध है कि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य कर दे, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।